ओके then, नमस्ते। सो गाइस, uh, आज रिजल्ट आया है। Heartiest congratulations to those who have cleared, but this video is for those who unfortunately couldn't make it, या फिर वो अब अपना सितंबर या नवंबर अटेम्प्ट देने वाले हैं। सो, अगर आप क्लियर नहीं हो पाए हो, नो वरीज, अब आगे का अपने को देखना है and how we can work out the best for you is what is to be thought. And मैं आपको एक बात बता दूं, देखो मई 24 अटेम्प्ट, गुड अटेम्प्ट, अच्छा रिजल्ट दिया है इंस्टीट्यूट ने, बीट इंटरमीडिएट और बीट फाइनल, मोमेंटम यही चलता रहेगा। सितंबर में अगर आपका इंटर है या नवंबर में CA Final है, the things are going to be good again, but उसके लिए अपने को मेहनत करनी है सो that जब ये अच्छा रिजल्ट आए we be a part of it. बाद में ऐसा ना लगे अरे यार काश एग्जाम दे देता। सो प्लीज एंड तक ये वीडियो को सुनना and definitely let's try and crack the code that how we can do it. ये देखो मैंने ना एक वीडियो भी बनाया था आज से कुछ टाइम पहले, जब मैंने बोला था कि ये देखो आईसीएआई का ये गोल्डन अटेम्प्ट है एग्जाम क्लियर करने का। The papers were also decent, audit IDT थोड़ा ऊपर नीचे था in final, I can say inter में things were very much manageable and the results are reflective of the fact, right? But हो सकता है कि there are still people that अगर 25% भी रिजल्ट आया तो 75% है जो क्लियर नहीं कर पाए हैं। सो, उन लोगों के लिए ये वीडियो है and let's try and understand that how we can take things forward. सबसे पहले कीप गोइंग, अपना टाइम आएगा। See there will always be students who have not cleared it. हो सकता है इस बार आप, हो सकता है कि दो तीन अटेम्प्ट से आप हो रहे हो, बट ये बार क्लियर हो गए हो बहुत सारे जन, एंड आने वाले टाइम में आप हो जाओगे। मैं आपको एक स्टोरी बोलता हूँ जेन्युइनली जो मेरे ऑफिस में ही हुई है, kind of two people, one secured 166 marks last attempt में फेल हो गए, बिकॉज तभी, अ, नवंबर 23 में 400 मार्क्स का होता था ग्रुप 2, एंड 166 आया उसको, the person couldn't clear. And there was one student who secured 182, even she couldn't clear, and then she was like ठीक है मैं नहीं देने वाली हूँ यार, मेरे को अभी इंस्टीट्यूट के ऊपर भरोसा नहीं है, या मेरे को नहीं करना है, मे-, मुझे मेरे, अ, कैलिबर के ऊपर डाउट नहीं है, मेरे को नहीं आगे एग्जाम देना है। सो 182 दिया था उसने और 166 आया था इसको। आज यही 166 वाले ने अब उसने बोला कि यार मैं मई 24 में दोनों ग्रुप दे देती हूँ, and she gave both the groups and thankfully she cleared also. आज वो 182 वाली जो स्टाफ ही है मेरी, शी इज फीलिंग यार सर काश मैंने भी एग्जाम दे दिया होता, वो टाइम पे इतना नेगेटिविटी नहीं रखा होता दिल में, uh, and things would have been different. And even my answer was yes यार, वेरी ट्रू, बिकॉज आप डिजर्व करते हो। कई बार हो जाता है that, uh, you know you are not able to clear it, and That's a phase. So ये अपने को फेस करना ही पड़ेगा। So first is please keep going. आएँगे यार, times are up and down like that, आगे भी आने वाले हैं। आपको क्या लग रहा है सीए बनने के बाद इंसान के टाइम में अप डाउन फेजेस नहीं आते हैं? आते हैं। You have to fight for it, as simple as that. कई बार फाइट करने के बाद भी कुछ नहीं होता और फाइट मारना पड़ता है और फाइट मारना पड़ता है। हो सकता है ऊपर वाले ने कुछ लोगों के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगा है, तो ठीक है, let's do that, as simple as that. और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। कितना भी मैं MOTIVATION दे दूं, कितना भी आप कोई कुछ भी आपको बोल ले, अंदर से जो MOTIVATION आने वाला है, जो आपको फोकस और, आ, अपने आप के ऊपर भरोसा रखना है, that is only come going to come from you. और दो दिन मत कर लो पढ़ाई, चलेगा, but third day when you come back, come back so strong that you are not looking back. Go with the flow of positive results. मैं आपको बता रहा हूं, आने वाले अटेम्प्ट में देख लो, मई 24 के लिए मैंने प्रेडिक्ट किया था, नवंबर 24 के लिए, सितंबर 24 के लिए भी बोल रहा हूं, एक अच्छा फ्लो है, डिमांड अच्छा है मार्केट में, and institute will give up good results. Go with the flow. ये अच्छे रिजल्ट के फ्लो में मैं बोल रहा हूं निकल जाओ। सो इसके लिए इसका फायदा उठाना है अपने को, एंड, uh, बस एज सिंपल एज that. तो आपको ये एग्जाम देना ही है, ये सोच लो। Ignore negative thoughts and negative people, because अगर ये जितना आप खुद को नेगेटिवली सोचोगे दैट नहीं यार मैंने ये बार जॉब छोड़ दिया था और खाली पढ़ाई पे फोकस किया था, मैंने तो यहाँ पर मेरा 200% दिया था, शायद आपसे ऊपर वाला 250% एक्सपेक्ट करते हैं। मैंने बोला ना, होता है, अब कुछ कर नहीं सकते उसका, अपने को शायद थोड़ा एक लिटिल एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा। Be ready for that, but negative thoughts at least खुद से मत आने दो, ठीक है। You have to overcome that and take things forward. There will be negative people जो आपको बोलेंगे अरे यार देखा इतना अटेम्प्ट दिया नहीं हुआ, तेरे को ना बोला था ना, छोड़ दे। अब कितनी बार ऐसा स्टूडेंट्स जो पुराने हैं उनके साथ भी हुआ होगा, आज वो क्लियर हो गए एंड आज उनको लग रहा है हाश मैंने उन नेगेटिव लोगों की नहीं सुनी, and we gave our attempt, we gave our best. Don't feel bad later, है ना। बाद में आज मैंने जब वो बंदी जिसको 182 लास्ट टाइम आया था, उसका आज मैंने जब चेहरा देखा है उसके साथ डिस्कशन किया ना एक हार्ट टू हार्ट वाला, तब मुझे लगा यार मैंने क्यों और मोटिवेट नहीं किया उसको ये पेपर देने के लिए। इसके लिए मैं आज आया हूँ आप लोगों को ये बोलने के लिए दैट बॉस अगर आपका क्लियर नहीं हो पाया इंटरमीडिएट और final whatever it is, don't lose hope at any point in time. Let's get started again. पढ़ाई करो एंड उसके लिए देखो दो चीज है, जो भी मार्क्स आया उसको एनालाइज करो। हो सकता है कि, अ, 6 में से 4 पेपर में कम मार्क्स आया है, कोई बात नहीं, वो जो 4 पेपर में कम मार्क्स आया वो आपके वीक सब्जेक्ट है, जान लगा दो उसमें, पीछे मुड़ के नहीं देखना है। अब how are we going to take things forward, क्या प्लान करने वाले हो, क्या बुक्स है, क्या, अ, प्रोफेसर्स है, क्या स्ट्रैटेजी है। अगर बहुत कम मार्क्स है आपको लग रहा है कॉन्सेप्ट इश्यूज है, क्लास करना है उसके लिए, गो हेड विद दैट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट कर लो ये सब चीजें एनालाइज और कल से करना, आज मत करो चलेगा, बट आज एटलीस्ट ये जो नेगेटिव माइंडसेट में हो ना, एटलीस्ट उधर से बाहर निकल के कल पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ेंगे। हो सकता है आने वाले तीन महीने में वापस से कुछ डाउन फेजेस आएँगे जब पढ़ाई नहीं होगी, जब लगेगा कि यार छोड़ यार नहीं करना है, वही डिसीजन सही था। Again get back to the things that यार इधर तक पहुँचे हैं, बस थोड़ा सा और दम लगाना है, ठीक है ना। अब ये, ये पासिंग लाइन है, इधर तक तुम पहुँच गए हो, थोड़ा और दम लगा के टच हो जाओगे इधर, बट अगर इधर से पीछे चले गए तो इतना जो भी किया है ना, you got my answer. Positive subject आया है, सपोज किसी में अगर फिफ्टीज में आया है, then in that case boss उसमें तो इतना मेहनत कर लो कि अब एग्जेम्पशन आ जाए। देखो ये बात क्लियर है कि एक या दो पेपर में एग्जेम्पशन लाना जरूरी है, तब भी अपन लोग क्लियर कर पाएँगे एग्जाम को। सो अगर कोई पॉजिटिव सब्जेक्ट लग रहा है देन इन दैट केस उसमें एग्जेम्पशन के लिए तैयारी करनी है। जो वीक लग रहा है उसके लिए एनालाइज करना है बॉस, क्या बुक्स पढ़ने वाले हो, क्या आप लेक्चर्स देखने वाले हो, क्या खाली रिवीजन से हो जाएगा क्या। All of that is to be analyzed and then a final decision is to be taken from your end. देखो खुद के लिए ही खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है। मैं आऊँगा, आपको मोटिवेट कर दूँगा रेगुलरली, मेरे सब्जेक्ट AFM के लिए रिवीजन लेक्चर्स है और, और भी जो भी टेस्ट सीरीज है सब दे दूँगा, बट इवेंचुअली एग्जीक्यूशन, मैदान में खड़ा तो आपको ही रहना पड़ेगा, सेक्रीफाइसेस तो आपको ही करनी पड़ेगी, दुनियादारी से दूर आने वाले तीन महीने के लिए तो आपको ही रहना पड़ेगा, बट इसका रिजल्ट आएगा, आया है काफी लोगों का, और आज उसी चीज की वजह से मैं बोल रहा हूं आपका भी आएगा। So please do not think of giving up. Yes ठीक है, कोई बात नहीं, हो सकता है कुछ लोगों को फोर अटेम्प्ट्स फाइव अटेम्प्ट्स भी लगे होंगे, but we have seen SUCCESS STORIES यार, राइट। सो आपका भी नाम वो SUCCESS STORY में आना है। देखो आज क्या लिखा है, आज अनसक्सेसफुल हुए हैं, बस यू एन हटाना है, and I'm sure by the next attempt we'll do it good. All right guys, so please do share in the comments आपको अभी क्या लग रहा है, and you know that yes मैं मेरी तरफ से फुल फोकस करूँगा एंड स्टेप बाय स्टेप जाना। मैं हमेशा स्टूडेंट्स को बोलता हूं काइजेन कॉस्टिंग से अच्छा कॉन्सेप्ट मैंने आज तक दुनिया में नहीं देखा है। जो बोलता है कि यार मेरे को अगर मैं CA Inter का हूं या CA Final का स्टूडेंट हूं और मेरे को छह सब्जेक्ट पढ़ना है अभी मैं, या तीन सब्जेक्ट पढ़ना है, मैं अभी से वो तीन सब्जेक्ट के बारे में नहीं सोचूँगा। मेरे को खाली सोचना है कि यार मेरे को एफआर का दो सब्जेक्ट पढ़ना है, AFM का दो सब्जेक्ट पढ़ना है, डीटी का दो टॉपिक पढ़ना है, सब्जेक्ट क्या बोल रहा हूँ, दो टॉपिक पढ़ना है, बस दो दो टॉपिक, एक एक टॉपिक का टारगेट रखो, कंप्लीट करो, वक्त ये भी गुजर जाएगा, right. So that's how it works. ये एनालिसिस खुद ही कर पाओगे एंड जितना अच्छी तरह से करो, लिख लेना हर एक चीज को, जो भी आप सोच रहे हो ना आज की तारीख में लिख लो, जो भी आप कल सोच रहे हो कि यार कैसे मेरे को इसको इंप्रूव करना है लिख लो, and then let the magic happen. चलो गाइस, इस पॉजिटिव नोट के साथ मैं साइन ऑफ कर रहा हूं, मिलते रहूँगा अभी और बहुत सारे, अ, सेशंस के साथ for intermediate, for final, for MOTIVATION, for everything. But एक ध्यान, चीज ध्यान रखना, एक फ्लो है इंस्टीट्यूट का, निकाल लेंगे उसमें। चलो टेक केयर, hasta la vista, keep smiling, thank you so much.